असलाम अलेकम स्टूडेंट्स आज की एक और वीडियो बीएट के फर्स मिश्टर वालों के लिए है जिसमें उनका एक सब्जेक्ट होता है EDU 630 और इसमें उनको एक रिशर्च बनानी होती है किसी एक टॉपिक के उपर और वो टॉपिक स्टूडन्ट खुद सेलेक्ट करके देता है अपने सुपरवाईजर को कम असकम तीन टॉपिक देने होते हैं जिसमें से एक अपरूव होता है और उसके उपर आपने फिर मज़ीद काम करना होता है आप मेहनत करें तो यह आप खुद भी कर सकते हैं इंशाला तो थोड़ी सी गाइडलान आपको प्रॉइड करते हैं कि आपने इसको EDU 630 को किस तरह कमप्लीट करना है इसकी डेडलाइन 6 दिसमबर है उसे पहले पहले आपने अपना टॉपिक सेलेक्ट करके यूनिवर्स्टी को असाइनमेंट की सुरत में सब्मेट करवा देना है इसके पहले मजीज जो बाते हम करेंगे इस हवाले से आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें इसके उपर सारी की सारी जो वीडियोज हैं वो इसी तरह की है आज़ इंताही जरूरी होती है वी-उ के इत्माम स्थवानस के लिए तो इसमें होता क्या है कि आपने सबसे पहले अपने LMS में जा करे देखना है कि टोटल इसकी एसाइनमेंट को अपने EDU 630 के अदर टोटल 6 एसाइनमेंट को सब्मेट करना होता है यानि आपका जो ठीसoten है रिससेच टोटल छ शे एसाइनमेंट पर मुश्मिल होता है और सबसे पहला जो होता है वो आपका होता है research topic निया आपने topics लिखना है जिसके उपर आपने ये मजीद काम करना है तो topic कैसे लिखेंगे आप मुख्लिफ simple जो आपके senior से पी help ले सकते हैं, teacher से भी ले सकते हैं तो मैं आपको example दे देता हूँ कि आपका topics किस तरह हो सकता है, यानि कि मैं एक topic लिखता हूँ, अभी मेरे एक बहन में आया है Impact of COVID-19 on online education ये एक topic है, इसको मजीद भी थोड़ा सा specifies किया सकता है, इस तरह के आपने मजीद एक topic लिखना है यानि दूसरा topic मैं फर्स कर रहा हूँ आपके सामने, कि आपने इस तरह के कुछ लिखने हैं जिसके उपर थोड़ा सा आप सो समझ के मजीद काम कर सके impact of technology on primary level teaching इस तरह आप कुछ भी लिख सकते हैं, ये मेरे जहन में भी जो आ रहे थे, वो आप को मैंने शेयर कर दिया हैं, जस्ट example के तोर पर, topics आपने इस तरह के लिखने हैं कि आप उसके उपर मजीद जो assignment होनी है, जिनि statement and problem of objects इस तरह की और उसके बाद जो मजीद assignment आनी है, तो आप उसके उपर काम कर सकें, तो ये total आपने तीन assignment लिख देनी है, तीन आपने लिखनी है topics और आपने इसको जाके submit कर द आपने assignment में जाएंगे और यहां पर आपने assignment के अंदर जाके, आपने क्या करना है कि उसको तो में फाइल बनाई भी है, यहां पर आप उपके करके submit कर देंगे, तो फरस्त तरीका ये है, जो EDU 630 का है, आपने करना क्या है, topics select करें, परिशान होने की जरूरत नहीं है, और असानी के साथ, दो तिन जो topics easy easy लगते हैं, आपको इस तरह थोड़ा सा सोच बचार करके, आप वो लिखके submit करते हैं, फिर उसके उपर काम हो जाएगा, और जो वियू के teachers हैं, instructors हैं, वो properly आपके साथ, राप्ते में होते हैं, आपको comment करते हैं, आप यह जो है, प्रोफेसर इसके डक्तर नुमान अब्दिल्ला साहिब, यह बिल्कुल आपको गाइड करते रहेंगे साथ साथ, तो परशान होने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल भी, यह properly आपको साथ लेके चलते हैं, बिल्कुल शोड़ा नहीं जाता आपको, कि आपको कोई गाइड करने वाला नही कुछ इस तरह कुछ भी ऐसा नहीं होगा, इंशाला, तो आपने करना क्या है, अगर अब फिर भी कोई इशू है, आपको कुछ समझ नहीं आ रही सवाले से, फिर आप हमसे रापता कर सकते हैं, नंबर आपको वीडियो के उपर मिल जाएगा, तो आपने इस तरह इसको है, इसकी भी मैं वीडियो बना के शेयर कर चुका हूँ, तो आज का जो टापिक्स था वो तो होफुली आपको थोड़ा अंडस्टैंड हो गया होगा, तो आप टापिक्स बनाएं, सम्मेट करें, और फिर इंशाला, अगली वीडियो में आपको इसके उपर मजीद डिटे के साथ शेयर कर देंगे, अपने इस चैनल को सबस्क्राइब कर लीजेगा, वियू खानपूर, और मिलते हैं इंशाला अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्यार रखें, अजा आफिस,